ALL INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। तो आज हम बात करने वाले हैं बीएसएफ ट्रेडमैन के एग्जाम के बारे में। ठीक है, आपके पास मात्र पंद्रह दिन बच चुके हैं। इस पंद्रह दिन में आपको क्या करना चाहिए, इसी के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं। तो हम बात करेंगे एक एक टॉपिक के बारे में कि आपको ये पंद्रह दिन कैसे एग्जाम के प्रति देना होगा। तो सबसे पहले जानेंगे कि एग्जाम से पहले ये वीडियो आपको देखना जरूरी है, जिससे हर एक चीज़ को हमको क्लियर करना है। एग्जाम कितने नंबर का होगा, कितने समय का होगा, ये भी बात करेंगे। आपको सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि किस किस चैप्टर से प्रश्न पूछे जाएंगे और आपको निगेटिव मार्किंग में कितना अंक कटेगा या निगेटिव मार्किंग है या नहीं है, ये भी बात जानेंगे। एग्जाम में कम से कम आपको कितना अंक लाना होगा कि आपका रिजल्ट हो जाए और आपका मेरिट बन जाए, ये सबसे बड़ी बात है। तो चलिए फ्रेंड, एक एक क्वेश्चन को हम आपको क्लियर करने वाले हैं जो आपसे हमसे कमेंट में पूछा गया है क्वेश्चन, उसी के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं। जैसे कि आपके कमेंट आए थे कि निगेटिव मार्किंग है या नहीं है और कितने अंक हम एग्जाम में, मतलब कितने क्वेश्चन करके आए कि हमारा रिजल्ट हो जाए, ये आपका कमेंट था। कमेंट के रिगार्डिंग आपको वीडियो प्रोवाइड होता है। तो फ्रेंड, साथ ही मैं आपको बता दूं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तब वीडियो को लाइक जरूर कर दे। मैं आपसे ओनली सौ लाइक्स की टारगेट रखता हूं, जो आपने हर एक वीडियो में हमको प्रोवाइड किया है। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो में भी आप हमें प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए, आपके लाइक से मुझे मोटिवेट मिलती है, जिससे हम आपको प्रोवाइड करते आते हैं हर एक नया वीडियो, हर एक अपडेट जल्द से जल्द। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो आपको बहुत ऐसे स्टूडेंट होंगे, इसके बारे में आपको पता चल गया होगा, मैंने शॉर्ट वीडियो में अभी अपलोड कर दिया था, ठीक है। और मैं फिर से आपको इस वीडियो के अंतर्गत बता दूं, एक एक चीज़ क्लियर करने वाला हूं, ठीक है। तो जैसे सबसे पहले हम बात करेंगे आपको कि आपका जो एग्जाम है अट्ठाईस तारीख को है, ठीक है। कितने तारीख को है? अट्ठाईस तारीख को आपका एग्जाम है। तो आपको सबसे पहले इम्पोर्टेंट चीज़ कि आपके पास समय बहुत कम बच गया है, ठीक है। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, समय बहुत कम बच गया है, तो क्या करना चाहिए और क्या करें। तो सबसे पहले हम बता दें आपको, ये आपके टोटल वैकेंसी थी, आपको एक हज़ार दो सौ चौरासी पोस्टों की आपकी ये भर्ती थी, ठीक है। ये ट्रेडमैन की जो आपको विज्ञापन संख्या दो हज़ार तेईस के अंतर्गत निकली हुई थी, ये आपको अनिवार्य जानना होगा, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं इसी के रिगार्डिंग कि देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपको ये किस किस चैप्टर से किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके रिगार्डिंग हम पहले बात कर लेते हैं।
तो आपको यहाँ दिख जाएगा सबसे पहले BSF constable tradesman exam pattern, ठीक है। क्या एग्जाम पैटर्न, एग्जाम के बारे में हम पहले जानेंगे। सबसे पहली बात, जो आपके प्रश्न पूछे जाएंगे वो प्रश्न होंगे बहुविकल्पीय, ठीक है, यानी आपके एक क्वेश्चन रहेंगे, चार ऑब्जेक्ट सॉरी चार ऑप्शन रहेंगे, जो ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही रहेगा। ये लड़के बहुत बोलेंगे कि आप ये क्यों बता रही हैं, हर एक एग्जाम में होता है ये, इसलिए कि नए लड़के हैं उनके लिए आपको ये मैं बता देता हूँ, जो जानते हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आपके पास ये ज्ञान है। चलिए और बात करें सबसे इम्पोर्टेंट कि इस परीक्षा में आपको टोटल सौ अंक पूछे जाएंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन में, इस परीक्षा में आपको टोटल सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न जो होंगे आपके सौ अंक के प्रश्न एक नंबर के होंगे और सौ अंक का आपका एग्जाम होगा, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का, तो टोटल आपके अंकों की संख्या क्या हो जाएगी, सौ, यानी एक क्वेश्चन एक मार्क्स आपका है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपने गलत किया तो यानी आपने एक नंबर आपके एग्जाम में गंवा दिया, यानी आपको कट गया। चलिए अब बात करते हैं इसके समय अवधि, ठीक है। आपको बता दें इसमें टोटल दो घंटे का समय है, यानी 120 मिनट के आपके पास समय रहेगा, ठीक है। उसमें तो सबसे पहले आपको बता दें 100 क्वेश्चन 120 मिनट, ये सबसे बड़ी बात है। तो इसलिए मैं आपको मैं एक सजेशन देना चाहता हूँ, जैसे कि आपके 25-25 तरह के क्वेश्चन रहेंगे वो भी मैं बताऊंगा। तो टोटल क्वेश्चनों की संख्या कितनी हो जा रही है आपके पास, 100। कितनी है, 100। और आपके पास जो एक्स्ट्रा समय बच रहा है, अगर आप एक क्वेश्चन को एक मिनट भी देते हैं तो आपके पास 20 मिनट बचेगा। कितने मिनट बचेगा, 20 मिनट आपके पास बच जाएगा। तो ये 20 मिनट कैसे करना है, आपको कोशिश करना है कि प्रत्येक क्वेश्चन को एक मिनट में सॉल्व कर दें। जैसे कि आपको देखिए जीके जीएस क्वेश्चन होंगे उसको आपको क्या करना है, पढ़कर आंसर कर देना है। हिंदी के जो क्वेश्चन होंगे वो पढ़कर कर देना है। अब बारी आती है हमें रीजनिंग और मैथ की। तो रीजनिंग में भी आप बहुत ऐसे क्वेश्चन होंगे जो एक मिनट के भीतर भी कर देंगे, कुछ में एक मिनट में ज़्यादा लग सकता है, ठीक है। तो आपको जो समय कहाँ बचाना है, ये 20 मिनट कहाँ यूज करना है, जो आपको समय ये यूज करना है, जो आपका क्वेश्चन हार्ड हो, ठीक है, उसको आपको छोड़ देना है, ठीक है। और वो जो 20 मिनट बाद में बचता है आपको एक मिनट एक समय देकर जल्द से जल्द से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, इसलिए आपको 100 क्वेश्चन करना है, ठीक है। तो 20 मिनट ये कहाँ आपको देना है, जो आपको जो क्वेश्चन हार्ड हो उसको लास्ट में आप ये 20 मिनट में से समय आपको देंगे तो वो आपके बहुत बेनिफिट करने वाले हैं, ठीक है। ये मैं आपको बता दूँ हूँ इसलिए कि जो आपके क्वेश्चन हार्ड रहेंगे वो लास्ट में आप करिएगा जरूर, उसमें टाइम वेस्ट आपको नहीं करना है। चलिए मैं आपको ये बता दिया कि आपका समय अवधि कितना है, दो घंटे का समय है आपके पास, दो एक सौ बीस मिनट की आपके पास समय है। चलिए अब बात करते हैं इसके आगे की ओर।
तो आगे हम बता दें आपको, जैसे बोल रहा है एडमिट कार्ड के बारे में सूचना ईमेल या एसएमएस द्वारा सूचित किया जाएगा। तो मैं आपको ऑलरेडी पहले भी वीडियो बता चुका हूं कि आपका एडमिट कार्ड पंद्रह तारीख को मैसेज आ जाएगा, ठीक है, कि वो आपको एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा, लिंक उसी दिन एक्टिवेट होगा, आपको पंद्रह तारीख को एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। मैं आपको फिर से बता दूं, पंद्रह तारीख को मैसेज आएगा। चलिए उसके बाद हम बात करते हैं कि आपको कुल, जैसे मैंने पहले ऑलरेडी पहले आगे ही बता चुका हूं कि आपको क्वेश्चन की संख्या सौ रहेंगे और सौ अंक का आपका एग्जाम होगा, ये आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ। अब बारी आती है निगेटिव मार्किंग की। निगेटिव मार्किंग के बारे में किसी प्रकार की सूचना नहीं है, नोटिफिकेशन में या सिलेबस वाले में किसी प्रकार की सूचना नहीं दी गई कि आपका निगेटिव मार्किंग है या नहीं है। तो मैं जैसे कि आपको बता दूं कि ऐसी अभी तक जहां तक मैं बता दूं 80% चांस है कि आपका निगेटिव मार्किंग नहीं रह सकता, इसलिए कि रहता तो आपको बताया गया। लेकिन एक बात आपको मैं बता दूं, एग्जाम शुरू से होने से पहले आपको वह डिस्क्रिप्शन खुलेगा, ठीक है, उस डिस्क्रिप्शन में आपको लिखा रहेगा कि आपका एग्जाम में निगेटिव मार्किंग है या नहीं। अगर आप वहां नहीं पढ़ पाते हैं तो मैं आपको बता दूं, आपका एग्जाम जो ऑनलाइन ऑनलाइन होता है, ठीक है, ऑनलाइन होगा, जो डिस्प्ले आपका ओपन होगा, ठीक है, तो एक साइड तो आपका डिटेल रहेगा, आपका यहाँ फोटो रहेगा और यहाँ नंबर आता है, ठीक है, नीचे एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर जो भी हो, उसके यहीं पर आपके कोना पर समय के नीचे आपको यहाँ रखता है, ठीक है, वहाँ आपको लिखा रहेगा जीरो पॉइंट टू फाइव, यानी आपका जो रहेगा जीरो पॉइंट टू फाइव आपको यहाँ लिखा रहेगा, जिसमें आपको इस निगेटिव मार्किंग रहेगा तो समझिए जीरो पॉइंट टू फाइव लिखा रहेगा चार पर एक, ठीक है, ये आपको मैं यहाँ समझा दिया डिस्प्ले का आंसर। लेकिन अभी तक जहाँ तक अभी कोई भी ऐसा नोटिस नहीं जारी किया जिसमें निगेटिव मार्किंग है या नहीं है, ऐसा सूचित किया गया हो। चलिए आगे चलते हैं। तो अब बात करते हैं कि आपको किसमें कितना कितना क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपको खुद से पहले ही पता होगा, मैंने आपको ऑलरेडी आगे भी बता चुका हूँ कि किस किस विषय से आपके कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो मैं आपको फिर से आपको एक बार रिकॉल कर दूं कि जैसे कि आपको समान जागरूकता यानी जीके और जीएस से जो क्वेश्चन रहने वाले हैं आपको, वो आपको करंट अफेयर भी इसी में आपको शामिल रहेंगे, ठीक है। वो क्वेश्चनों की संख्या कितनी रहेगी, पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, आपका पच्चीस अंक का रहने वाला है, ठीक है। ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। ये नहीं है कि आपको समय अवधि इसमें लगा रहेगा कि आपने 25 क्वेश्चन करने के लिए आपको 25 मिनट ही समय रहेगा, आपके पास नहीं है। आप इस 25 मिनट के भीतर भी क्वेश्चन को जल्द से जल्द भी खत्म कर सकते हैं, तो आगे बढ़ जाइएगा। अगर आप इसे 25 मिनट से ज़्यादा भी अगर समय ले लेते हैं, 30 मिनट भी ले लेते हैं, तो आपके पास ये डिस्प्ले पर ओपन रहेगा, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं गणित की। जो गणित के क्वेश्चन रहने वाले हैं वो आपको मैथ के क्वेश्चन, वो भी आपके 25 क्वेश्चन रहने वाले हैं। टोटल आपके 25 अंक का ये भी समय रहेगा, ठीक है, अपना 25 अंक का रहेगा, ठीक है। उसके बाद आपके पास बात करते हैं नेक्स्ट, रीजनिंग के बारे में, ठीक है। रीजनिंग के भी आपको यही रूल है, 25 क्वेश्चन रहेंगे और 25 मार्क्स के आपके ये भी रहने वाले हैं, ठीक। उसके बाद आपको यहाँ दे दें हिंदी या इंग्लिश भाषा, ठीक है, तो हिंदी या इंग्लिश आपको दोनों में से एक को करना होगा, ठीक है। दोनों में से एक को करिएगा, जिसमें आपको 25 क्वेश्चन रहेंगे, 25 अंक के, वो आपको टोटल 100 अंक के रहने वाले हैं, ठीक है। कुल आपको दिख जाएगा 100 क्वेश्चन 100 अंक, समय अवधि आपको 120 मिनट के रहने वाले हैं। चलिए आगे की ओर चलते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बता दें आपको कि ये तो अब पूरी आपको एक एक चीज़ को बस ज़्यादा नहीं बनाना नहीं है, बस रिवीजन करना है। क्या तो करंट अफेयर आपको देखते रहना चाहिए, ठीक है, जो अभी पिछले आपने देखते हैं, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आप राज राजधानी और मुद्रा जरूर एक ऐसा देख लीजिए जिससे एक क्वेश्चन आपको रहने वाला है, ठीक है, कि आप जो देखिए राज राजधानी तो भारत के पूछ दिया तो समझिए तो आपको याद ही है। उसके बाद में पूछ दिया, अगर आपके पड़ोसी देश को पूछ दिया, ये आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। ये आप ध्यान रखें कि आप अपने पड़ोसी देश का भी राजधानी याद रखें। आपसे पूछा जाएगा राष्ट्रीय पशु, फूल, खेल और गीत ध्वज के बारे में पूछा जाएगा, ये बात आपको बता दूं। ये देखिए आपके देश के भी राष्ट्रीय भी पूछा जा सकता है और किसी और देश के भी पूछा जा सकता है। जैसे आपको पूछा जा सकता है कि अमेरिका का राष्ट्रीय गान कौन सा है, क्या है, ठीक है, वहाँ खेल कौन सी खेली जाती है, ये बात आपको ध्यान रखना। अब ज्योग्राफी से बात कर ले, मिट्टी, नदी, पहाड़, बंदरगाह से आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। इतिहास में आपको स्वतंत्रता आंदोलन से क्वेश्चन रहने वाले, ठीक है। ये आप मॉक टेस्ट लगाएंगे तो आपको पता होगा, ठीक है। मॉक टेस्ट बीएसएफ ने ऑलरेडी आपके वेबसाइट पर अवेलेबल करा दिया है, जहां से वन मॉक टेस्ट आप लगा सकते हैं, ठीक है। आपको संस्कृति, स्वतंत्रता, भारत के महत्वपूर्ण तिथियों के बारे में भी आपको जाना, मतलब दिवस के बारे में भी आपको ज्ञान रहना चाहिए। तो कला और संस्कृति, ठीक है, संस्कृति क्या कि भारत की संस्कृति कैसी है, ठीक है, कला यानी और नृत्य के बारे में भी आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपके क्या समान ज्ञान से क्वेश्चन। अब बात करते हैं मैथ के क्वेश्चन से किस किस क्वेश्चन से पूछे जाएंगे। ये तो आपको यहाँ दिख जाएगा, साधारण ब्याज, लाभ, सरलीकरण, एलसीएम, एचसीएफ, समय, दूरी, औसत, अनुपात मत, ये सब आपके मैथ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। हिंदी के आपको बता दें, हिंदी में संधि, विलोम, पर्यायवाची शब्द, मुहावरे, लेखक और लिंग से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये सब आपके डिटेल से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैं आपको बता दिया है, ये मैंने ऑलरेडी भी आपको बता चुका था। अब बात करते हैं कि आपको कितने अंक करना चाहिए कि आप आपका रिजल्ट हो जाए। तो मैं बता दूं आपको, जैसे कि इसमें सीट बहुत कम है, ठीक है, 1200 कुछ पोस्ट पर है आपको। इसमें आपको कम से कम पैंसठ और 70 प्लस आपको क्वेश्चन करके आना पड़ेगा, ठीक है। तो आपका समझिए तो आपको बुलाया जाएगा आपको ट्रेड टेस्ट के लिए। कितना, पैंसठ प्लस, ठीक है, और सत्तर प्लस अगर आपने क्वेश्चन करके आते हैं तो आप समझ जाइए कि सिक्योर में है और आपका रिजल्ट कंफर्म है कि आएगा। अगर आप इससे कम लाते हैं तो आपकी संभावना कम रहती है कि आपका रिजल्ट भी हो जाए, ठीक है। मैं आपको बता दिया। इसके बाद भी कोई भी अगर डाउट हो रहा है, थोड़ी सी भी आपको डाउट है तो कमेंट करें, मैं कमेंट का रिप्लाई आपको जल्द से जल्द दूंगा। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।